Hello to all my knitting viewers, आज हम ये इस तरह के फ्लावर्स बनाना सीखेंगे। crochet की जो है आप कह सकते हैं इसको क्रिसमस ऑर्नामेंट्स भी कह सकते हैं, और आप इनको जो है इन फ्लावर्स को किसी भी crochet के प्रोजेक्ट में आप इनको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत इजीली ये बनते हैं। आप किसी भी, अगर आप कोई क्रिएटिव वर्क करते हैं तो उसमें आप इनको यूज़ कर सकते हैं। तो किस तरह से हम इसको बनाएंगे, चलिए इनको बनाना सीख सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे धागा ले लेंगे इस तरह से, इस तरह से आप देख सकते हैं। उसके बाद हम इस तरह से एक, दो, तीन और एक चार, चार चेन बना लेंगे। फिर हम दो बार इस तरह से धागा लपेटेंगे और फर्स्ट जो हमारा स्टिच है इसमें हम crochet हुक को इंसर्ट करेंगे और इस तरह से इस तरह से हम इसको बना देंगे। तो आप यहाँ पे देखेंगे इस तरह से होल बन गया है। अब हम एक, दो, तीन, चार, चार चेन बना लेंगे इस तरह से। अब हम यहाँ पे पफ बनाएंगे इसके अंदर, इस होल के अंदर इस तरह से एक, दो, तीन और एक चार, इस तरह से। और फिर हम सभी फंदों को इस तरह से एक साथ इकट्ठा बना लेंगे। फिर इस तरह से दो का इन सभी फंदों को एक कर देंगे। फिर उसके बाद हम एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। यहाँ पे हमने जो crochet हुक इंसर्ट किया था यहाँ पे, इसमें हम फिर से स्लिप स्टिच के साथ इसको बंद कर देंगे। फिर से एक, दो, तीन, चार, पहले हमने तीन चेन बनाई, अब हम सेंटर में चार चेन बनाएंगे। इसको भी हम यहाँ पे स्लिप स्टिच के साथ इस तरह से क्लोज कर देंगे। फिर से हम एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे और इसको भी हम यहाँ पे इंसर्ट करके इस तरह से स्लिप स्टिच के साथ बंद कर देंगे। फिर हम एक, दो, तीन और एक चार, चार स्टिच के साथ हम पहले पफ को इस तरह से बंद कर देंगे, इस तरह से। अब हम फिर से चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। फिर से हम सेकंड पफ बनाएंगे, एक, इस तरह से, एक, दो, तीन और एक चार। और फिर सभी फंदों को एक साथ इस तरह से कर लेंगे, इस तरह से। फिर अब हम एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पे इसको स्लिप स्टिच के साथ इस तरह से क्लोज करेंगे। स्लिप स्टिच के साथ इस तरह से हम इसको क्लोज कर देंगे। अब फिर से हम सेंटर में चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और फिर से यहाँ पे हुक को इंसर्ट करके इस तरह से स्लिप स्टिच के साथ इसको भी बंद कर देंगे। फिर से तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, और फिर इसको भी हम इस तरह से क्लोज कर देंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं ये हमारा फ्लावर का पेटल्स बन गया है। तो इस तरह से अब हम इसको चार चेन के साथ क्लोज करेंगे, एक, दो, तीन, चार, इस तरह से ये हो गया हमारा सेकंड पफ। इसी तरह से हम तीसरा बनाएंगे। तीसरे पफ के लिए एक, दो, तीन, चार, सेम इसी तरह से जिस तरह से हमने ये बनाया, सेकंड बनाया, सेम इसी तरह से हमने चार बार निकालना है, एक, दो, तीन, चार। फिर सभी फंदों को इस तरह से एक साथ बंद करना है, इस तरह से। फिर तीन चेन, एक, दो, तीन, फिर स्लिप स्टिच के साथ इसको यहाँ पे क्लोज कर देंगे। फिर से एक, दो, तीन, चार, इसी में क्रोशिया हुक इंसर्ट करके स्लिप स्टिच के साथ क्लोज करेंगे। फिर से तीन चेन बनाएंगे, दो, तीन, इस तरह से क्लोज़ करेंगे, फिर चार चेन बनाएंगे, दो तीन चार। इस तरह से हम थर्ड जो हमारा पफ है इसको भी हम क्लोज़ कर देंगे। तो इसी तरह से हम आप देखेंगे इस तरह से हम इसमें टोटल छः पफ बनाएंगे। तो चलिए सेम इसी तरह से इसको भी हम बनाएंगे। ये आप देखेंगे हम इस तरह से एक दो तीन चार पाँच छः छठे छठे पफ में हम पहुंच गए हैं। तो इस तरह से हम इसको क्लोज़ करेंगे। सेम उसी तरह से तीन चेन बनाएंगे, स्लिप स्टिच के साथ इसको क्लोज़ करेंगे। फिर से दो तीन चार, चार चेन बनाने के बाद स्लिप स्टिच के साथ क्लोज़ करेंगे इस तरह से। फिर हम चार चेन बनाएंगे, दो तीन चार, और यहाँ पे इस तरह से इसको हम क्लोज़ कर देंगे और अपना जो धागा है इसको हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से आप देखेंगे तो इस तरह से आपके ये जिस तरह से ये बाकी के बने हुए हैं इस तरह से आपके ये crochet के जो ऑर्नामेंट्स हैं, क्रिसमस ऑर्नामेंट्स या फ्लावर्स भी आप इनको कह सकते हैं। तो इस तरह से आप इनको बना सकते हैं और आप किसी भी crochet या निटिंग के प्रोजेक्ट में इनको यूज़ कर सकते हैं। कोई भी अगर आप क्रिएटिव वर्क करते हैं तो उसके लिए ये काफ़ी यूज़फुल रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और, और कमेंट भी आप लिख सकते हैं।